मैं तुम पर ये अटल सक्चाई प्रकट कर रहा हूँ वो जो भेड शाला में द्वार से प्रवेश नहीं करता परंतु बाड़ा फान कर घुसता है चोर और लुटे रहा है परंतु जो द्वार से प्रवेश करता है वो भेडों का चरवाहा है उसके लिए द्वार पाल द्वार खोल देता है भेडें उसकी आवाज सुनती है वो अपनी भेडों को नाम लेकर बुलाता और उन्हें बाहर ले जाता है अपनी सब भेडों को बाहर निकाल लेने के बाद वो उनके आगे आगे चलता है और भेडें उसके पीछे-पीछे, क्योंकि वे उसकी आवाज पहचानती है। वे किसी अंजान के पीछे कभी नहीं चलेगे, परंतु उससे भागेंगे, क्योंकि वे उस अंजान के आवाज नहीं पहचानती है। मसी येशु के इस दृष्टांत का मतलग सुनने वाले नहीं समझें कि वो उनसे कहना क्या चा रहें। इसलिए मसी येशु ने दोबारा का, मैं तुम पर ये अटल सचाई प्रकट कर रहा हूं। मैं ही भेडों का द्वार हूं। वे सब ही जो मुझसे पहले आये, चोर और लुटे रहे थे। भेडों ने उनकी नहीं सुना, मैं ही द्वार हूं। यदि कोई मुझसे होकर प्रवेश करता है, तो उधार प्राप करेगा। वो भीतर बाहर आया जाय करेगा और चारा पाएगा। चोर किसी अन्य उद्देश्य से नहीं, मात्र चुराने, हत्या करने और नाश करने आता है। मैं इसलिए आया कि वे जीवन पाएं और बहुत आयत का जीवन पाएं। मैं ही आदर्ष चरवाहा हूं। आदर्ष चरवाहा अपनी भेडों के लिए अपने प्राण दे दिता है। मजदूर जो ना तो चरवाहा है और ना भेडों का स्वामी। भेडिये को आते देख भेडों को छोड़ कर भाग जाता है। भेडिया उन्हें पकड़ता है और वे तितर-बितर हो जाती है। इसलिए कि वो मजदूर है उसे भेडों की कोई चिंता नहीं है। मैं ही आदर्ष चरवाह हूं। मैं अपनों को जानता हूं। और मेरे अपने मुझे। ठीक जिस प्रकार पिता परमेश्वर मुझे जानते हैं। और मैं उन्हें भेडों की लिए मैं अपने प्राण भेड कर देता हूं। मेरी और भी भेड़े हैं। जो अब तक इस भेड़ शाला में नहीं है। मुझे उन्हें भी लाना है। वे मेरी आवाज सुनें। तब एक ही जुन्ट और एक ही चरवाहा होगा। परमेश्वर मुझसे प्रेम इसलिए करते हैं। कि मैं अपने प्राण भेड़ कर देता हूं। कि उन्हें दोबारा प्राप्त करने। कोई भी मुझसे मेरे प्राण ठीन नहीं रहा। मैं अपने प्राण अपनी इच्छा से भीड़ कर रहा। मुझे अपने प्राण भेड़ करने और उसे दोबारा प्राप्त करने का अधिकार है। जो मुझे अपने पिता की और से प्राप्त हुआ है। मसी येशु के इस वक्तव्य के कारण यहूद्यों में दोबारा मतभेद उत्पन हो गया। उनमें से कुछ ने कहा ये दुष्टात्मा से पीडित है या निपट सिर्फ है। क्यों सुनते हो तुम उसकी कुछ ने लोगों ने कहा ये शब्द दुष्टात्मा से पीडित व्यक्ति के नहीं हो सकते है। क्या कोई दुष्टात्मा अंधों को आँखों की रौष्णी दे सकता है। शीत रितू थी और येरुशलम में समर्पन पर्व मनाय जा रहा था। मसी येशू मंदिर परिसर में शलोमन के द्वारा बनाय हुए आंगन में टहल रहे थे। यहुदियों ने उन्हें घेर लिया और जानना चाहा। तुम हमें कब तक दुविधा में डाले रहोगे। यदि तुम ही मसी हो तो हमें स्पर्ष्ट बता दो। मसी येशू ने उत्तर दिया। मैंने तो आपको बता दिया है किन्तु आप ही विश्वास नहीं करते। सभी काम जो मैं अपने पिता के नाम में करता हूँ, वे ही मेरे गवाह है। आप विश्वास नहीं करते क्योंकि आप मेरी भेडे नहीं है। मेरी भेडे मेरी आवास सुनती है। मैं उन्हें जानता हूँ और वो मेरे पीछे-पीछे चलती है। मैं उन्हें अनंत काल का जीवन देता हूँ, वे कभी नाश ना होंगी, और कोई भी उन्हें मेरे हाथ से छीन नहीं सकता, मेरे पिता, जिन्होंने उन्हें मुझे सौपा है, सबसे बड़ा है, और कोई भी उन्हें पिता के हाथ से छीन नहीं सकता, मैं और पिता एक तत्व है तब यहुदियों ने दोबारा उनका पथराव करने के लिए पथर उठा लिए मसी येशु ने उनसे प्रफ्न किया मैंने अपने पिता की ओर से तुम्हारे सामने अनेक भले काम किये उनमें से किस काम के लिए तुम मेरा पथराव करना चाहते हो यहूदियों ने उत्तर दिया, भले काम के कारण नहीं, परंतु परमेश्वर निंदा के कारण, तुम मनुष्य होते हुए स्वयम को परमेश्वर घोशित करते हो, मसी येशु ने उन से पूछा, क्या तुम्हारे व्यवस्था में ये नहीं लिखा, मैंने कहा कि तुम ईश् जिन्हें परमेश्वर का संदेश दिया गया था, उन्हें ईश्वर कहकर संबोध किया गया, और पवित्र शास्त का लेक टल नहीं सकता, तो जिसे परमेश्वर ने विशेश उद्देश्य पूरा करने के लिए अलग कर संसार में भेज दिया है, उसके विशे में आप ये गोशना कर रहे हैं, तुम परमेश्वर निंदा कर रहे हो, क्या मात्र इसलिए कि मैंने ये दावा किया है, मैं परमेश्वर पुत्र हूँ, मत करो मुझ में विश्वास, यदि मैं अपने पिता के काम नहीं कर रहा है, परन्तु यदि मैं ये काम कर ही रहा, तो भले ही तु तुम मुझमें विश्वास ना करो, इन कामों में तु विश्वास करो, कि तुम जान जाओ, और समझ रो, कि पिता परमेश्वर मुझमे रहे, और मैं पिता परमेश्वर करो, इस पर उन्हें दोबारा मसी येश्व को बंदी बनाने का प्रयास किया, किन्तु वो उनके हाथ स पार दोबारा उस्थान को चले गए जहां पहले योहन बब्दिस्मा देते थे और वो वहीं ठेरे रहे वहां अनेक लोग उनके पास आने लगे वे कह रहे थे यद भी योहन ने कोई अद्भुद चिन्न नहीं दिखाये फिर भी जो कुछ होनों ने इनके विशे में कहा था वो सब सच है वहां अनेक लोगों ने मसी येशु में विश्वास किया